Welcome to mmtaxclub. Twelfth जनवरी को GSTN ने एडवाइजरी इशू किया है for initiating drop drop proceeding by the tax payers. Recently government ने प्रोविज़न अप्लाई प्रोविज़न नोटिफाई किया था कि जिनका रिटर्न नॉन फाइलिंग की वजह से, नॉन रिटर्न फाइलिंग की वजह से अगर सस्पेंड हो गया है तो उनके पास ऑप्शन है कि अगर ऑटोमेटिकली उनका सस्पेंशन रिवोक नहीं होता है तो टैक्स पेयर के पास ऑप्शन होएगा कि वो जीएसटी portal से खुद से ही वो रिवोक कर सकते हैं अपना जीएसटी रजिस्ट्रेशन का कैंसिलेशन, सस्पेंशन। तो ट्वेल्व जनवरी को इसके रिगार्डिंग ही GSTN का एडवाइजरी आया है। एडवाइजरी में वो बोल रहे हैं कि जो ऑटोमेटेड ड्रॉप प्रोसीडिंग का फैसिलिटी है वो portal पे इम्प्लीमेंट कर दिया गया है और ये ये फैसिलिटी टैक्स पेयर यूज़ कर सकते हैं अगर उनका सिक्स मंथ्स का पेंडिंग रिटर्न उन्होंने फाइल कर दिया है या फिर दो क्वार्टर का रिटर्न उन्होंने फाइल कर दिया है, जिनका मंथ क्वार्टरली रिटर्न जाता है, उन्होंने अगर टू क्वार्टर्स के रिटर्न फाइल कर दिए तो वो केसेस में उनको, उनके पास ऑप्शन होता है कि अगर उनका सस्पेंशन रिवोक नहीं हुआ है ऑटोमेटिकली तो वो जीएसटी portal पे जाके Initiate Drop Proceeding करेंगे और ये फंक्शनलिटी नेविगेट कर सकते हैं on GST portal. Services services heading के अंदर यूज़र सर्विसेज में व्यू नोटिस एंड ऑर्डर का ऑप्शन, ऑर्डर्स का ऑप्शन रहता है, जिसके अंदर एक Initiate Drop Proceeding भी इंक्लूड किया गया है, जिसके थ्रू जो टैक्स पेयर है वो अपना सस्पेंशन रिवोक कर सकते हैं अगर उनका जीएसटी रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हुआ है due to non filing the return. तो ये थे GSTN के update. So thank you for your time. Share this video, subscribe my channel.